तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे क्या पूछा गया है। What advantage over an aquatic organism does a terrestrial organism have with regard to obtaining oxygen for respiration. तो यहाँ पे जो टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म है इसको यहाँ पे सांस लेने में, ऑक्सीजन लेने में ज़्यादा आसानी होती है aquatic ऑर्गेनिज्म के मुकाबले। तो ऐसा यहाँ पे क्यों होता है वो हमें यहाँ पे बताना है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे पता होना चाहिए कि aquatic ऑर्गेनिज्म होते क्या हैं और जो टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म है वो यहाँ पे क्या होते हैं। तो aquatic ऑर्गेनिज्म वो होते हैं जो कहाँ पर रहते हैं, हमारे समुद्र में रहते हैं। कौन से? जो समुद्र में रहते हैं या पानी में रहते हैं उनको यहाँ पे क्या बोला जाता है, aquatic ऑर्गेनिज्म बोला जाता है। और जो टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म होते हैं ये हमारे यहाँ पे क्या रहते हैं, पृथ्वी में रहते हैं, ज़मीन पर रहते हैं। तो इन दोनों में हमें यहाँ पे क्या बताना है कि जो एडवांटेज है किसमें ज़्यादा एडवांटेज है respiration के प्रोसेस में। Respiration के प्रोसेस में हम यहाँ पे क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं और वहाँ पे सी ओ टू रिलीज करते हैं, और respiration में जो हमारा फूड है वो भी वहाँ पे क्या होता है, ऑक्सीडाइज होता है। तो देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले आंसर में क्या लिखा हुआ है। The aquatic organism use the oxygen dissolve in water for carrying out respiration. तो हमें यहाँ पे पता होना चाहिए कि पानी में भी ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है। तो जो यहाँ पे वाटर का फॉर्मूला होता है एक्चुअली में क्या होता है, वो हमारा होता है एच टू ओ। तो इसमें यहाँ पे two moles of hydrogen and one mole of oxygen present होते हैं। तो इसका मतलब जो वाटर का फॉर्मूला है वो वहाँ पे ऑक्सीजन कैरी करता है, बट ये थोड़ा यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है और वहाँ पे सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं होता यहाँ पे लेने में और उनको वहाँ पे काफ़ी प्रॉब्लम होती है। तो वही यहाँ पे नेक्स्ट लाइन में लिखा हुआ है, the amount of oxygen dissolve in water is however limited. तो जो यहाँ पे ऑक्सीजन होता है वो यहाँ पे क्या होता है, लिमिटेड होता है। और जो कुछ aquatic ऑर्गेनिज्म होते हैं उसमें यहाँ पे क्या होता है, कुछ मॉडिफिकेशन होते हैं, मतलब उनके पास यहाँ पे जो वाटर में से ऑक्सीजन कैरी करने की क्षमता होती है वो किससे करते हैं, गिल्स के द्वारा करते हैं। उनके जो फेफड़े होते हैं वो वहाँ पे क्या होते हैं, गिल्स होते हैं, और उसके द्वारा वो यहाँ पे क्या करते हैं, वाटर में से ऑक्सीजन सेपरेट करके उनको लेते हैं। बट कुछ aquatic ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो यहाँ पे पानी के ऊपर आते हैं, जब जाके वो वहाँ पे क्या करते हैं, बाहर से ऑक्सीजन लेते हैं। जैसे कि हमारा यहाँ पे वेल हो गई एंड डॉल्फिन हो गया, ये दोनों यहाँ पे ऐसे हैं जो बाहर आके समुद्र से क्या करते हैं, ऑक्सीजन को कैरी करते हैं, क्योंकि ये पानी से ऑक्सीजन नहीं लेते हैं। और इनके यहाँ पे क्या होते हैं, गिल्स भी नहीं होते हैं, ये बाहर आते हैं और वहाँ से क्या करते हैं, ऑक्सीजन को लेते हैं। जबकि यहाँ पे टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म यहाँ पे जो ऑक्सीजन लेते हैं वो कहाँ से लेते हैं, हवा से लेते हैं। और हवा में आपको पता होगा कि 20 से 21% के बीच में ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है। तो वही यहाँ पे लिखा गया है, a terrestrial organism has an advantage over an aquatic organism in regard to obtaining oxygen because it is surrounded by oxygen rich environment. तो जो यहाँ पे टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म रहते हैं वो कहाँ पे रहते हैं, ऑक्सीजन रिच इन्वायरमेंट में रहते हैं। वहाँ पे ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं रहती और इन्हें यहाँ पे कुछ कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं होती, जैसे कि वहाँ पे वाटर में से उन्हें ऑक्सीजन कैरी करना पड़ता था, बट यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये यहाँ पे क्या है, एडवांटेज है किसके पास, टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म के पास। तो होप आपको ये वाला आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।